नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News Channel. Delhi के मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूर्व मंत्री और आम आदमी पार्टी नेता Satyendra Jain को बड़ा झटका लगा है। सोमवार को मनी लॉन्ड्रिंग मामले की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने Satyendra Jain की जमानत याचिका खारिज कर दी है। साथ ही शीर्ष अदालत ने पूर्व मंत्री को तुरंत सरेंडर करने को कहा है। बता दें, Satyendra Jain मेडिकल कारणों से जेल से बाहर थे। उनके ऑफिसर ने कहा है कि वे सोमवार शाम तक जेल अथॉरिटी के सामने सरेंडर कर देंगे। बता दें, इस मनी लॉन्ड्रिंग मामले को लेकर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय सचिव Manjinder Singh सिरसा ने आप पार्टी पर निशाना साधते हुए क्या कुछ कहा है, आइए दिखाते हैं इस वीडियो में।
Satyendra Jain जो कि आम आदमी पार्टी की सरकार में मंत्री भी रहे और आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर हैं, उनकी आज मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने जमानत को खारिज कर दिया, रद्द कर दिया परमानेंट बेल को। वो मेडिकल बेल पर थे। कोर्ट ने माना कि ये मेडिकल आप तंदुरुस्त हैं, अच्छे भले हैं, करप्शन किए तो जेल में रहिए। मैं याद करा दूं अरविंद केजरीवाल जी को, ये वही Satyendra Jain हैं जिनको आप पद्म विभूषण देने की बात करते थे, कहते थे इसको पद्म विभूषण मिलना चाहिए, जैसे मनीष सिसोदिया जी को भारत रत्न मिलना चाहिए था। ये अरविंद केजरीवाल जी के नायक हैं जो करप्शन में हैं, बेईमानी के कारण कोर्ट उनको जमानत नहीं जेल भेजती है, और ये उनको किसी को भारत रत्न देना चाहते हैं, किसी को पद्म विभूषण देना चाहते हैं, और खुद तो पता नहीं कौन सा लेना चाहते हैं। आज अरविंद केजरीवाल जी इसीलिए ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे, उनको पता है उनकी करप्शन का भांडा फूट चुका है। उनका मंत्री Satyendra Jain, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह नायर जैसे लोग जेल में हैं। अगली बारी अरविंद केजरीवाल जी की है। आपको अरविंद केजरीवाल जी शराब घोटाले का जवाब भी देना होगा, Delhi जल बोर्ड के नकली टेंडरों का भी जवाब देना होगा, नकली बसों के बिलों का भी जवाब देना होगा, नकली कमरों के जो स्कूलों में कमरे बनाए उनके बिलों का भी जवाब देना होगा, और जो अपने 100 करोड़ से ज्यादा शीश महल बनाया है उसका भी जवाब देना होगा, जेल जाना होगा।